विद्धार्थी मित्रों हवे आज थी आपड़े कंट्यूनी करवाना अपड़े घंडितनों शिले बस अल्रेडी आपड़े घंडितनी अंदर चेप्टर एक पूर्ण कर दीदू चेप्टर एक अने बे अने हवे आपड़े जोवाना चेप्टर त्रौन के जैनू नाम छे द्विचल सूरेक समी करण अने पाचर सुचे युगमन द्विचल सूरेक समी करण बोलू तो कव्यू चेप्टर थाई जाए तो दोरण 9 चेप्टर थाई जाए वराबर आपड़े अवे आसीले बस कंट्यूनी करवाना चेप्टर बहुत सारू चे थोडूक वदारे ने द्विचल सूरेक समी करण युगम अवे आईया खास बार मुकवानों चेप्टर द्विचल सूरेक समी करण युगमा उपर तो चलो अवे आपड़े डीटेल मां समझवानों प्रयत्न करी के सू छे द्विचल सूरेक समी करण युगमा हवे द्विचल युलेक अईया थी इटली खबर पड़े के अईया चल किटला होई तो बे चल होई बरावशे बीजुसू कहेचे सूरेक वे आपड़े चेप्टर टू युलेके बभुपदी मां थोड़ों ख्याल मिड़े के सूरेक इलेके सिधी रेखा इटलेके की क्या थी करिया अपड़े तो चलनी गात उपर थी एक गात होई तो सूरेक बे गात होई तो सुगी दू अपड़े इने द्वी गात की दू त्रोन गात होई तो त्री गात की दू अन ए प्रमाने इना आलेक बड़लाया तो जी हुआ है या थी हूँ यू यू रिलेट कर श्वरूप होए तो त्यां सू मढ़ी या स्टांडर फर्म मा आपने 0 मढ़ी जाए के द्वी चल और बेचल सुरेक ये जिया बेचल वप्राया शे निगात लेली आपड़े 1 अने समीकरण एले केतनाँ E is equal to होई अने प्रमानित रूप होई तो E is equal to मा 2 होई एवे नथी कई रहे आपणे के is equal to पच्छी 0 जोई? नहीं, प्रमानित स्व Net रूप मा 1 होई हवे आपणे जी एद्विचल शुरेक समीकरण जो इमीत्रोículos समझाव द्विचल सुरेक समीकरण दोरण 9 महाता यहनु प्रमानित स्वरूप आपड़े कहीं केवू बने हाता के AX वत्ता BY वत्ता C बराबर 0 आ यहनु थाईग्यू प्रमानित स्वरूप समझ्जो स्टांडर्ड फोर्म थाईग्यू के दरेक समीकरण ने आरिते लख्वामा आवे पहला यहनी X चल वाड़ू पद लख्वामा आवे त्यार बाद Y त्यार बाद अचड पद अने बराबर सु थाऊ जोईए तो बराबर थाऊ जोईए शुन्या यहलेके 0 थाऊ जोईए यहाँ थोड़ी के कंडिशन समझवानी हती के आपड़ी AX वद्ता BY वद्ता C लखी रहा चे समझो तमें AX वद्ता BY वद्ता C बराबर 0 लखी रहा चे एमाची A वप्राय चे B वप्रायो चे अने C वप्रायो चे आप बद्दीच के भी छे वास्तविक संख्याओ यहलेके बिलोंग्स्टू शू लखी शक्याओ अपड़े R यहां के R जे शू चे तो वास्तविक संख्याओ अनो गण चे तो आपड़े लखी शक्ये बिलोंग्स्टू आरे के त्रोणे त्रोणे त्रोण A, B अने C जे छे ए वास्तविक संख्याओ माथी आवे यहलेके दन पन होई, रून पन होई, बरावर शे ए अपूनाग पन होई, कि कोई ए असम्मे संख्याओ के संख्याओ पन होई अपड़े उधाराण जोई एचे नेक्स्ट इर्यापने ख्याला उसे त्याँ हवे सु समझू छे अगर जो, A, B, C बिलोंग्स टू आर, बीजी शरत इयां सु समझू छे, ए शरत A छे कि आज A अने B खास द्याने लो इद्याथी मेत्रों खास द्याने ले जो, A अने B ने तमें खास द्यानमा राखो, कि आज A अने जे B छे, ए बन्ने एक साथे, खास कंडिशन जो जो, कि बन्ने एक साथे सुन्य थवा जो ये नई कि लोज़े के ेक सुन्य हं तो आन दो नई, एकलो A सुन्य होय तो आन दो नई B सुन्य होय तो पन राखो आन दो नई, पण बन्ने एक साथे सुन्य थवा जो ये नई तो आ कंडिशन ने हूं गानेतिक स्वोरुपे लखु तो कदा च आ रिते लखाए कि a² प्लस b² इस नोट इकवर्टू 0 अब इस इकवर्टू 0 क्या रहे थाए कि बंद्यनों वर्ग जारे 0 होई यहले बंद्य जीरो होई तो 0 थाए एटले एनो क्यावानों मतला सूचे के a ने b x साथे 0 होवा जो यह नहीं तो अत्यार सूधी मैं मतला चर्चा करी के द्विचल सूरेक समीकरण नी चर्चा करी छे समीकरण युगमन नामनों में क्या उल्लेक कर्यो नहीं हाल पूरतो कि सपोज आपड़ी सामे 4x वत्ता 3y वत्ता 5 बराबर 0 आ एक द्विचल सूरेक समीकरण नों उधारन थाई ग्युग अब यह उन्हें प्रमाणित स्वरूप साते सर खाऊ कायू ax वत्ता by वत्ता c बराबर 0 साते सर खाऊ तो मनें यहां सू मड़ी जै तो a बराबर मड़ी जै चार b बराबर सू मड़े तो b बराबर 3 मड़े औने c बराबर केटला बड़ी जै 5 आ दोरण 9 मा आपड़े जो बिजू आपड़े दोरण 9 मा सू करूतु ए पण खास सिखवानों छे एने यहां रिलेट करवानों छे के जे समीकरन लखूँछू आरे ते पण गणी बदी जग्या लखेलू आई छे ax वत्ता by वत्ता c बराबर 0 आपड़े सू करता ता तो आपड़े एनना अलग अलग मिढवता हता याद छे नै नॉम्भू दुरों थोडू क याद करियलो के ax वत्ता by वत्ता c बराबर 0 ना उकेल मेढवता आ मात्र एक समीकरन चे एटले आपने एनना अंत उकेलो मरता हता असंहिया उकेलो मरता हता औने ए उकेलो ने आपणे ग्राप पेपर उपर आलेक पे तो आठ चर्चा थाई कहिं और उकेलों मा आपने सु मड़े के एक एक नी कीममत मड़े अनिे बीजी को तो मेड़ा भी पड़े एटले अई या थी आपड़े नहुमाने चर्चा पूरी करी आने एक वस्तु जोई लेए कि AX वत्ता BY वत्ता C बराबर 0 जो आ एक द्विचल सूरेक समी करण होए तो एनो कोई उकेल मड़ी जाए आपणने XY यह जे आनू समाधान करे यह बराबर 0 म द्विचल सूरेक समी करण अने 85 सू लख्यू चे मित्रो तो पाचर लख्यू चे युग्म युग्म एटले के अईया किटला जोवा मड़ से आपणने 2 लेके समी करण निसू जोवा मड़ से जोड़ जोवा मड़ से लेके 2 समी करण जोवा मड़ है यह जोड़ जोवा मड समीकरण 1 जे छे एने हवे हुँ दर्शाइस a1 x कहीस एने वत्ता एने कहीश आपड़े b1y वत्ता c1 बराबर 0 ख्यालावी गयो क्याम के मारे ने अलग पाड़ावुश ने हुँ बद्धी चग्या a x वत्ता b y वत्ता c एतो स्टांडर फोर्म पन टेला माटे ये छे ता अपड़े ने कहीश a1 x वत्ता b1y वत्ता c1 बराबर 0 अने जे समीकरण 2 जे छे एने हुँ लखीस a2 x वत्ता 25 लखीस b2y लखीस वत 10 करी रख्यों kे a x वत्ता b y वत्ता c लाख्या अला मांते जो मारे एन्ने जो सरका हीँ तो म audio कौनी कीमत माडी जाए और कौनी कीमत घ्याए वान नी कीमत अनै कौनी कीमत पड़ें यह कौनी कीमत हाई है 2 b2 अने कौनी c1 कीमत मांडु जाए आneh में अन्य comprendre और a1≬2B1≬2 is not equal to see То 0 has is not equal to 0 आटली एक देयान म 오랜만 호 चे एले के 2 समिकरणों मानी लो आपकोई 2-2 समिकरणों लहीं healthier कि 2 एक्स 3yوم法 4 बराबर 0 अने 5 चेक्स माइनस छोवाई वत्ता साथ बराबर जीरो लिदा आ समीकरण ने समीकरण एक कई दो आ समीकरण ने समीकरण बे कई दो तो द्विचल सूरेक समीकरण थाई गया बे जोड थाई गया यले के आ सू थाई गया द्विचल सूरेक समीकरण युग मा थाई गया હવે એક વસ્તુ દ્યાનમાં લેવાનો છે કે આપણે આ બંનેના ઉકેલ મેડવાના છે નવમામાં સુ કરીં એક સમીકરણ લીદુ એના આસાંખ્યા ઉકેલો મેડવીલીદા એલેકે કેઓ મળે તો સીધી રેખા મળે તો સામે આપણે જોડે આપણ દ્વી ચલ્છું એનો આલેક પણ કેઓ મળે તો આપણ કેઓ મળેશે આપણે સીધી રેખા મળેશે ત્યાં તો હવે સું થયું કે જારે નવમા દોણમાં આપણે જારે એકજ સમીકરણ લેતા હતા તો એનો આલેક સિધી રેખા મળેઓ સપોજ હું માની લોં કે મારી પાસ સિધી કે નો આલેખ પને મળેઓ હૂરેઓ પૂરેઓ પણે લેખા મળેઓ તો હવે એટલૂ ક્લું ક્લેઓ થાઈકેં कि एपन कि एवि तो बे सीधी रेखाओ मड़िक अबहए समज़ गें तो हवे आपके याद करू पड़े सम्तल आपने खबर छे कि सम्तल मुझे कि सम्तल माँ सपोज आपने वर्तूट ये सम्तल नौ त्रोन भाग विभाजन करें वर्तूर पोतेस वर्तूर नो अंधर नो भाग अने वर्तूर नो भाग तो मीत्रों ए रित्या क्वया रेखाओ पंगी समतल मां अलग अलग हौई शके से तो समतल विशे क्लेरिफाइग कर दोस से के जो तमारी पासेग रेखा यो चैनल तो तमारी जोडेक शक्केता हो किटली किटली तो नमबर कई रीते । कदा आज आ रीत्य मा नियुक्त शक्क 변 पडे न थी, एले के पोट-पोटा ना रस्ते सिधी – सिधी चाली जाएशे m नी वच्चे नू अंतर क्या बढ़ला तु न थी अंतर ना बढ़ला इलेग एक भीजाने छेदवान इदन धी तिया हैं तो e-v रेखाओने आपड़े सु कई देए तो e-v रेखाओने आपड़े कई देशु समान्तर रेखाओ एलेगे एक रेखा एवन पैला समीकरणी रेखा सीधी जायेशे निचे न निचे बीजा समी करनी पन रेखा जाये глаз कोई पने रीते होई सके छे समानता रे है अरीते पने समानता रे HELफ्ए बaları घो अने में ने आयक सम् में एमित पॉसिस में समयाँ सम्पाथ संपाथी मां समझो के आ पेली रेकाणुkeiten समयकरन छे एना उप्पर नहां उपपर बीजी रेखा जाए छे मतलब समयकरन अलग छे marks is पर्ण तु यहांनों जयर्यारें निरूपणकरीया चे आलेक मां तो यह बनने घधार एक जरेखा उपर जाए प्याली रेखाऊनु में आ रीते दो रीदू, एना उपर क्याक वच्चे थी कोई बीजी रेखा जाये छे तो आ रेखाऊने आपने सुखी तू समपाती रेखाऊ तो हाल तमारे आटलू याद राखवानु छे बीजू के बेज समीकरण हता, एक समीकरण एवन वाड़ू याद प्यल्लू समीकरण और बीजू समीकरण बीटू आनो आपने कोई चोकस उकेल xy लेक आ रीते मरतो होई छे हवे आज ये उकेल xy मरतो होई छे, एमा पन त्रोंड शक्यता होई छे पद्धी रेखावनु काम आए उसे कदाच आपनने एक ने मात्रë एक जूकेल मरतो होई,श उकेल आझ ड़न मरतो होई, जे आपने पलों जोहाई Кजा ऑसंहन मरता होई, पहले आपने आपणी चर्चा यहां सुधी राख्या चे तमारे सु करवानों चे त्यारे तो कोई पन बे समीक्रण लखवाना चारी ते के 2x प्लस 3y माइनस प्लस गमे ते लई शको प्लस 4 उक्वार टु जीरो नेक्स वीडिया माऊ एने प्रमाणी स्वरुपनी पंचर्चा करवानों चे बिजू समीक्रण चे सपोज 6x माइनस 5y वत्ता साथ बराबर शू करिश्तिया जीरो तमारू काम सू पहला तो तम एने प्रमा शार थाए यहां हूँ एटू नी किम्मट लखू छू एथसे छब बीटू बीटू नी किम्मट लखी शू माइनस 5 अने सीटू नी किम्मट लखी शू साथ तो तम्हें हाल पूर्ता एक्जामपल लेने आशरुवत करी दो अगार ना जे आपड़े जो आगड़ना के जे क करोनों पसी आपड़े A1, B1, C1, A2, B2, C2 आने किम्मतों व्यवस्थित रिते लखता शिखी जाजो क्याम के आनों आपड़े बाउज उप्योग करवाना छिए औने ए उप्योग कर्या बाद आपड़े क्यों घानिती गरिते नक्की करी दिये छे कि पई आ रेखाओ संप